मतस्य विवाग चंबा क्यूर से आज चमेरा एक के जॉलाश्य में कोमिन कॉर्प प्रजाती की मश्ली के 27,000 पीज डाले हैं इस मौके पर मतस्य विवाग के परियवीक शक विवीक शर्मा विशेशत तोर पर मौसूद रहे उन्होंने बताए कि कोमिन कॉर्प प्रजाती मश्ली की ग्रोथ बहुत ही जल्द होती है एक बश के वीदर ही यह मश्ली तयार हो जाती है उन्होंने बताए कि मतस्य विवाग की ओर से लोगों को मश्ली उत्पादन कारे से जूड़कर आर्थिक तोर से स्वाव लंबी बनाने की दिशा में काम किया जा रहा है मैं आज मतस्य विवाग की तरफ से एज अब्जर्वर यहां पर आया हूँ तो यहां पर आज कॉमन कार मश्ली की जो परजाती है इसकी यहां से सल्तानपूर फार्म जो हमारा है यहां से स्टॉकिंग करवाई जा रही है यह चमेरा डैम में कियानी नामक जगा है वहां पर यह स्टॉकिंग करवाई जा रही है तो यह सीड सेवन्टी और एमम से उपर का इसका साइज रहता है और यह कॉमन कार पर जाती का बच्चा है इसमें काफी अच्छी ग्रोथ मिलती है इससे आने वाले समय में हमारे जो फिशर्मेन हैं और जो ओंजेजर वाहां पर फिश्ट के काम में लगे हूए हैं उनको आने वाले टैम में इसका फाइदा मेनेगा घी यह फार्म एक्चली यह हमारा काफी अच्छा पर्मै और प्रोगस्टी फार्म है ये चंबा का केबल एक मातर फार्म है, यहां का जो कार फार्म है, यहां पर कार मचली का उत्पादनी किया जाता है, वाकि यहां पर थोड़ा इश्यू है, यहां पर थोड़ा जो ड्रेन बगारा का पानी है, मार्किर्स की जो ड्रेन है, उसका पानी यहां पर आता है, जिसकी वह से हमारे जो मत्से धन है उसको भी प्रॉलम आ रही है और फारंव की रखरखाव में भी दिक्कते आ रही है इसको आने बाले समय में जो है डिश्टेशन के साथ और लोकल जो डिपार्टमेंट्स है पेडवल्डी है टीसीपी है उनके साथ इसको जो उठाया जाएगा और इसका कोई लेवल साइज में आ जाती है तो उसके बाद जैसे ये फिशिर्मेन हमारे जो वहां पर फिश कैच के काम में लगे हैं वो इस मचली को पकड़ के अपनी अजीब का कमाते हैं तो उनका आने वाले टाइम में इसका डेफिनिटली इसका फाइदा देखने को मिरेगा इसमें हमा मचल गवर्मेंट और सेंट्रल गवर्मेंट ने अधान मंतरी मत से संपदाई हो जो है उसके तहट हम कोशिश कर रहे हैं कि नए फार्मस को जोड़ा जाए इसके अलावा जो हमारे नदी नाले हैं जहां पर के मचली किसी परकार से और जलवायू परवर्तन की वे ऐसे हैं क उसको वहां पर स्टॉक करते हैं ताकि वहां पर आने वाले टाइम में उसके जीन पूल को बढ़ातरी मिले और वहां के जो लोग हैं जो मत से जो मचली पकड़ने के कारह में लगे हुए हैं उनको भी रोजवार की संभावना वहां पर बढ़े हैं इसके लावा हमारे जो हैं वहां पर विवाग दोरा हर साल जो है सीड की स्टॉकिंग करवाई जाती है अच्छी क्वालिटी का जो सीड है वह हम बाहर से टेंडर के थूरू उसको पर चेज करते हैं और उसको विभीन जगहों पर जहां पर भी मचली उसमें संभावनाएं हैं मत्से उत पादिन की वहां पर उसको स्टॉक करवाई जाता है जैसे चमेरा है रंजीत सागर है वहां पर उसको स्टॉक करवाई जाता है और उसके रिजल्ट भी आ रहे हैं हमारे विसंट इयर्ज में चमेरा और नीज सागर में काफी कैच में काफी जाए भरिग हुई है इसका डिरेक्ट बेन देवे हिमाचल टीवी के लिए चमबा से दीपक शर्मा की रिपूर्ट